हाँ हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे रीअरेंजमेंट। और रीअरेंजमेंट किसका बात करेंगे, किसका रीअरेंजमेंट, Carbocation का। जो भी हम इस सेक्शन में नेम रिएक्शन पढ़ेंगे मोस्टली सारी डिपेंड करेंगे रीअरेंजमेंट पे Carbocation का। मोस्टली जो भी है वो रीअरेंजमेंट ऑफ Carbocation की है। तो आज हम जो स्टार्ट करेंगे नया टॉपिक वो है रीअरेंजमेंट ऑफ Carbocation. आप लोगों ने पढ़ रखा है Carbocation होता क्या है, कैसे जनरेट करते हैं, कैसे प्रिपरेशन है, क्या इसकी शेप होती है, कैसे कैसे इसकी स्टेबिलिटी बढ़ती है। ठीक है, तो आज हम बात करेंगे Carbocation के रीअरेंजमेंट की। आप लोगों को पता है कि जो Carbocation होता है इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीसीज होता है, पॉजिटिव चार्ज कंटेनिंग होता है, वैलेंस शेल में सिक्स इलेक्ट्रॉन होते हैं। जब भी मैं इसकी स्टेबिलिटी की बात करता हूँ तो मैं रेजोनेंस से बात करता हूँ, हाइपर कॉन्जुगेशन से बात करता हूँ, इसकी इंडक्टिव इफेक्ट से बात करता हूँ। ठीक है भाई, तो आज हम स्टार्ट करेंगे अपना नया टॉपिक रीअरेंजमेंट ऑफ Carbocation. मैंने इसमें लिख रखा है by the help of rearrangement a less stable carbocation convert into the more stable carbocation. जब भी हमारे पास क्या बनेगा, Carbocation की जनरेशन होगी या Carbocation जनरेट होगा, तो वहाँ हमारे पास जो लेस स्टेबल Carbocation होगा उसको हम कन्वर्ट कर सकते हैं किसमें, मोर स्टेबल Carbocation में, विद the help of क्या, रीअरेंजमेंट। ठीक है भाई, तो हम यहाँ डिस्कस करेंगे टाइप ऑफ रीअरेंजमेंट। तो मैं यहाँ लिख रखा है टाइप ऑफ रीअरेंजमेंट में लिख रखा है वन टू हाइड्राइड शिफ्ट। क्या लिख रखा है, वन टू हाइड्राइड शिफ्ट। देखो भाई, मेरे पास ये कोई भी Carbocation है, मुझे पता है Carbocation के रिस्पेक्ट में कार्बन वाली पोजीशन को क्या बोलूँगा, वन, और इसको क्या बोलूँगा, टू। ठीक है भाई, अब देखो भाई, अगर मैं यहाँ से वन टू हाइड्राइड शिफ्ट करता हूँ, वन टू हाइड्राइड शिफ्ट अपने इलेक्ट्रॉन लेकर निकलता है हाइड्रोजन, यहाँ जाता है, तो यहाँ जो आएगा मेरे पास वो पॉजिटिव चार्ज आएगा। हाँ भाई, और ये हाइड्रोजन यहाँ आ गया तो ये वन टू हाइड्राइड शिफ्ट हो गई। देखो भाई, पॉजिटिव चार्ज कहाँ आ गया, बीच वाले कार्बन पे, हाइड्रोजन कहाँ गया, पहले वाले कार्बन पे। ठीक है भाई, अब देखो अगर मैं यहाँ Carbocation के रेस्पेक्ट में अल्फा हाइड्रोजन की बात करूँ तो यहाँ मेरे पास अल्फा हाइड्रोजन कितनी है, टू है। और अगर मैं यहाँ अल्फा हाइड्रोजन की बात करूँ तो यहाँ अल्फा हाइड्रोजन हमारे पास कितनी है, सिक्स है। तो आप लोगों ने पता है जितने जितनी ज़्यादा हमारे पास हाइपर कॉन्जुगेशन होता है, जितनी ज़्यादा अल्फा हाइड्रोजन होती है उतना ही क्या हाइपर कॉन्जुगेशन होता है, उतनी स्टेबिलिटी बढ़ती है किसकी, Carbocation की। तो देखो भाई, यहाँ मेरे पास अल्फा हाइड्रोजन दो है, यहाँ अल्फा हाइड्रोजन छः है, तो अल्फा हाइड्रोजन कहाँ ज़्यादा है, यहाँ। हाइपर कॉन्जुगेशन कहाँ ज़्यादा है, यहाँ। तो स्टेबिलिटी कहाँ ज़्यादा है, यहाँ। तो मैंने लेस स्टेबल Carbocation से क्या बना लिया, मोर स्टेबल Carbocation. तो हमारे पास यहाँ वन टू हाइड्राइड शिफ्ट हो सकती है। तो ठीक है भाई, तो जो पहला टाइप हमने पढ़ा है टाइप ऑफ रीअरेंजमेंट, वो पढ़ा है वन टू हाइड्राइड शिफ्ट। देखो भाई, इसका दूसरा एग्जांपल है। देखो भाई, Carbocation वो कार्बन क्या है हमारे पास, फर्स्ट कार्बन, और उससे अगला कार्बन क्या, सेकंड कार्बन। ठीक है भाई, अल्फा हाइड्रोजन आप लोगों को पता है किसको बोलते हैं, जो Carbocation है उसके रेस्पेक्ट में जो अगला कार्बन होता है वो कौन सा कार्बन होता है, अल्फा कार्बन। ठीक है भाई, तो देखो भाई ये अल्फा कार्बन होगा, इस पे जो हाइड्रोजन है वो क्या करेगी, माइग्रेट करेगी या शिफ्ट करेगी। ये शिफ्ट करेगी तो इसको बोल दूंगा वन टू हाइड्रोजन शिफ्ट। तो देखो भाई, जो पॉजिटिव चार्ज आ रहा है बीच वाले कार्बन एटम पे आ रहा है। अगर मैं यहाँ Carbocation के रिस्पेक्ट में अल्फा हाइड्रोजन की बात करूँ तो कितनी है, एक है, या अल्फा हाइड्रोजन कितनी है, नौ। तो एक लेस स्टेबल Carbocation से क्या बना लिया मैंने, मोर स्टेबल Carbocation बना लिया with the help of one two hydride shift. ठीक है भाई, अब दूसरी बात करेंगे one two alkyl shift. Alkyl shift में क्या हो सकता है, हमारे पास मिथाइल भी माइग्रेट कर सकता है, इथाइल भी, प्रोपाइल भी, तो जितने भी अल्काइल ग्रुप हैं वो माइग्रेट कर सकते हैं। और उससे क्या एक लेस स्टेबल Carbocation से क्या बनाएंगे, मोर स्टेबल Carbocation बनाएंगे। ठीक है भाई, देखो हमारे पास यहाँ देखो, यहाँ जो Carbocation है उसके रेस्पेक्ट में अल्फा कार्बन पे या सेकंड पोजीशन पे, ये इसको मैं कह दूंगा वन, इसको टू। देखो यहाँ हाइड्रोजन नहीं है, हाइड्रोजन नहीं है तो क्या शिफ्ट होगा, एल्काइल ग्रुप शिफ्ट होगा। अब तीनों क्या है, मिथाइल ग्रुप है, तीनों मिथाइल ग्रुप में से एक मिथाइल ग्रुप को क्या कर लूंगा, शिफ्ट कर लूंगा। तो क्या लिखूंगा इसको, वन टू मिथाइल शिफ्ट। क्या लिखूंगा, वन टू मिथाइल शिफ्ट। जब ये वन टू मिथाइल शिफ्ट मान लीजिए मेरे पास निकला, यहाँ से यहाँ गया, वन टू मिथाइल शिफ्ट हुआ, तो मुझे पता है बीच वाले कार्बन एटम पे क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा। तो यहाँ मेरे पास पॉजिटिव चार्ज आया। देखो यहाँ मैं अगर Carbocation के रेस्पेक्ट में अल्फा हाइड्रोजन की बात करूँ तो कितनी है, जीरो है। लेकिन यहाँ अगर अल्फा हाइड्रोजन की बात करूँ तो कितनी है, आठ अल्फा हाइड्रोजन है। तो इसके रेस्पेक्ट में ये क्या है, मोस्ट स्टेबल क्या है, Carbocation है। तो क्या बोला, जितनी ज़्यादा अल्फा हाइड्रोजन होंगी उतने क्या होगा, हाइपरकॉन्जुगेशन होगा, और उतना ही क्या होगा, स्टेबिलिटी इंक्रीज होगी। ठीक है भाई, तो ये था हमारे पास वन टू एल्काइल शिफ्ट का एग्जाम्पल। आगे चलते हैं, देखो अब बात करते हैं हम रिंग, रिंग एक्सपेंशन की। तो अब हमें पता होना चाहिए कि रिंग, रिंग एक्सपेंशन हमारे पास कब होगा और कहाँ होगा। तो ध्यान रखना, जब भी मेरे पास कोई रिंग होगी उससे अगले कार्बन पे क्या हो, पॉजिटिव चार्ज हो, तो हमेशा उस केस में क्या होगा, रिंग एक्सपेंशन होगा। क्या कहा है मैंने, अगर हमारे पास कोई रिंग है उससे अगले कार्बन पे, उससे बाहर, रिंग से बाहर कोई कार्बन एटम है, उस पर पॉजिटिव चार्ज है, तो पॉसिबिलिटी किसकी होगी, रिंग एक्सपेंशन की पॉसिबिलिटी होगी। देखो भाई हमारे पास रिंग है, इससे अगले कार्बन पे क्या है, पॉजिटिव चार्ज है, तो रिंग एक्सपेंशन की क्या है, पॉसिबिलिटी है कि ये अपने इलेक्ट्रॉन लेके कहाँ जाए, यहाँ जाए। इसको बोलेंगे वन वन पोजीशन या वन और क्या टू, तो वन टू एल्काइल शिफ्ट भी हो सकता है ना। देखो भाई रिंग, रिंग के अंदर के एल्काइल शिफ्ट माइग्रेट करा, तो ये बॉन्ड यहाँ से टूटेगा तो यहाँ क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज, और यहाँ ये पाई बॉन्ड इलेक्ट्रॉन कहाँ जाके जुड़ रहे हैं यहाँ। तो देखो मेरे पास रिंग एक्सपेंशन होने के बाद ये बनेगा। ठीक है भाई, इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, रीअरेंज करके ऐसे लिख सकता हूँ। ठीक है भाई, तो जो हमारे पास Carbocation बना वो किसका बना, साइक्लोहेक्सीन का Carbocation बना। ठीक है, देखो मैंने लिख भी रखा है, ring expansion is the example of one two alkyl shift. ठीक है भाई, किसका एग्जाम्पल है, वन टू एल्काइल शिफ्ट का। दूसरी बात, अब फोर्थ जो इसका टाइप है वो बात करते हैं रिंग कॉन्ट्रैक्शन की। तो ध्यान देना कि रिंग कॉन्ट्रैक्शन हमारे पास कब होगा, रिंग कॉन्ट्रैक्शन हमारे पास जब होगा जब हमारे पास कोई चेन होगी या कोई रिंग होगी हमारे पास, और रिंग पे क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज होगा। जब किसी भी रिंग पे पॉजिटिव चार्ज हो तो उस पर क्या होगा, रिंग कॉन्ट्रैक्शन होगा। उसके रेस्पेक्ट में वन वन, इसके रेस्पेक्ट में वन वन पोजीशन ये भी हो सकती है और ये टू हो जाएगा। हाँ भाई, इसके रेस्पेक्ट में वन वन पोजीशन ये भी हो सकती है और टू ये हो जाएगा। तो इसके इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएं, यहाँ जाके जुड़े। हाँ, तो देखो भाई पॉजिटिव चार्ज कहाँ आएगा, यहाँ आएगा, क्योंकि ये अपने इलेक्ट्रॉन लेके जा रहा है। तो पॉजिटिव चार्ज कहाँ आया, यहाँ। और हमारे पास जो रिंग है वो कॉन्ट्रैक्ट होगी, पहले कितनी थी, फोर मेंबर थी, यहाँ कितनी आ गई, थ्री मेंबर रिंग हो गई। और हमारे पास ये बन गया Carbocation, और इसको बोलते हैं मिसलेनियस मिसलेनियस Carbocation. जो इसकी स्टेबिलिटी होती है, जो इसकी स्टेबिलिटी होती है एरोमेटिक कंपाउंड के बाद सबसे ज़्यादा स्टेबिलिटी होती है इसकी। देखो भाई रिंग एक्सपेंशन में फाइव मेंबर से कितनी बनी, सिक्स मेंबर। रिंग कॉन्ट्रैक्शन में फोर मेंबर से क्या बनी, थ्री मेंबर। ठीक है भाई, तो रिंग एक्सपेंशन कहाँ होगा, अगर मेरे पास कोई रिंग है उसके ऊपर उससे अगले कार्बन पॉजिटिव चार्ज है तो वहाँ तो रिंग एक्सपेंशन होगा। और रिंग कॉन्ट्रैक्शन कहाँ होगा, रिंग के ऊपर ही पॉजिटिव चार्ज है तो वहाँ जनरली पॉसिबल होगा कि रिंग क्या हो जाएगी, कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगी। ठीक है भाई, तो अब बात करते हैं की पॉइंट्स अबाउट रीअरेंजमेंट कि क्या क्या की पॉइंट्स हैं रीअरेंजमेंट की। तो पहला पॉइंट लिख रखा है मैंने, since carbocation is electro electronically deficient species so migrating group migrates with its bond pair. मैंने लिख रखा है कि जो Carbocation होता है मुझे पता है कि उसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी होती है तो वो इलेक्ट्रॉनिकली क्या होता है, डेफिशिएंट होता है। तो कह रहा है कि जो उसके पास जो माइग्रेटिंग ग्रुप आएगा वो माइग्रेट करेगा अपने बॉन्ड पेयर के इलेक्ट्रॉन को लेके। ठीक है भाई, जब बॉन्ड पेयर के इलेक्ट्रॉन को लेके जाएगा तो उसको क्या करेगा, न्यूट्रलाइज करेगा। सीधी सी बात है, उसको इलेक्ट्रॉन की जरूरत है तो इलेक्ट्रॉन देगा कौन, जो माइग्रेटिंग ग्रुप है वो, और माइग्रेट करेगा अपने बॉन्ड पेयर के इलेक्ट्रॉन को लेके। तो आगे लिख रखा है मैंने such type of rearrangement is called क्या, एनाइनोट्रोपिक, क्योंकि इलेक्ट्रॉन लेके जा रहा है तो नेगेटिव चार्ज आएगा तो उसको क्या बोल देंगे, उसको एनाइनो बोल सकते हैं या न्यूक्लियोफिलिक रीअरेंजमेंट। तो जो भी जब भी Carbocation में रीअरेंजमेंट होगा तो उसको क्या बोलेंगे, एनाइनोट्रोपिक और क्या, न्यूक्लियोफिलिक रीअरेंजमेंट। और जो अपने बॉन्ड पेयर के इलेक्ट्रॉन को छोड़ के चला जाए पॉजिटिव चार्ज के साथ, उसको क्या बोलेंगे, कैटाइनोट्रोपिक और क्या, इलेक्ट्रोफिलिक रीअरेंजमेंट। ठीक है भाई, अब आगे देखो, आगे मैंने एक नोट डाल रखा है, देखो नोट में क्या लिख रखा है, since carbene and nitrene are also electron deficient, हमें पता है कि जो कार्बिन और नाइट्रिन है वो भी क्या है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। सो here also एनाइनोट्रोपिक और न्यूक्लियोफिलिक रीअरेंजमेंट is observe. सही बात है कि जहां मेरे पास इलेक्ट्रॉन की कमी है, इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी है, वहां हमेशा जो भी रीअरेंजमेंट होगा वो मेरे पास क्या होगा, या तो एनाइनोट्रोपिक होगा या क्या होगा, न्यूक्लियोफिलिक होगा। ठीक है भाई, दूसरी बात देखो, दूसरा दूसरा पॉइंट लिख रखा है, rearrangement is rearrangement in carbocation is spontaneous in nature. Generally ये बात है कि जो रीअरेंजमेंट होगा हमेशा स्पॉन्टेनियस होगा, नॉन स्पॉन्टेनियस नहीं होगा। जो डेल जी की वैल्यू होगी वो हमेशा क्या होगी, नेगेटिव होगी। ठीक है भाई, तीसरा देखो, in a carbocation number of rearrangement are possible. ये कह रहा है कि जब हमारे पास Carbocation होगा तो उसमें नंबर ऑफ रीअरेंजमेंट पॉसिबल है, but the condition is after each rearrangement. ये कह रहा है कि जो कंडीशन क्या होगी, after each rearrangement the new formed carbocation should be more stable than previous one. ये कह रखा है कि हमारे पास Carbocation में नंबर ऑफ रीअरेंजमेंट पॉसिबल है, लेकिन कंडीशन क्या है कि जो हमारे पास न्यूली फॉर्म्ड Carbocation है वो प्रीवियस वन से क्या होना चाहिए, मोर स्टेबल होना चाहिए। देखो भाई एग्जांपल दे रखा है, देखो भाई यहाँ मेरे पास Carbocation है, हाँ भाई अगर मैं यहाँ से वन टू हाइड्राइड शिफ्ट करता हूँ, वन टू हाइड्राइड शिफ्ट तो मेरे पास ये बनेगा, यहाँ अल्फा हाइड्रोजन कितनी है, दो है, यहाँ अल्फा हाइड्रोजन कितनी आ गई, चार। फिर देखो भाई अगर मैं यहाँ से वन टू हाइड्राइड शिफ्ट करता हूँ तो यहाँ अल्फा हाइड्रोजन चार थी, यहाँ अल्फा हाइड्रोजन कितने की, आठ। तो देखो भाई जो प्रीवियस वन से उससे मोर स्टेबल होता जा रहा है। हमारे पास नंबर ऑफ क्या Carbocation या रीअरेंजमेंट पॉसिबल है, लेकिन जो पिछले वाला है उससे अगले वाला क्या है, मोर स्टेबल है। यही कंडीशन हमें फॉलो करनी है हमेशा कि हमारे पास मोर देन वन क्या, more than one rearrangement are possible, but the condition क्या है, जो न्यू फॉर्म Carbocation है वो स्टेबल होगा क्या, प्रीवियस वन से। ठीक है भाई, अगली कंडीशन देखो, in a carbocation more than one types of group are available for the migration then the group migrates yield most stable carbocation. ये कह रहा है कि अगर मेरे पास Carbocation में मोर देन वन ग्रुप है जो अवेलेबल है माइग्रेशन के लिए, तो वो ग्रुप माइग्रेट करेगा जो यील्ड देगा मोस्ट स्टेबल Carbocation की। तो हमेशा ध्यान रखना कि हमारे पास एक से ज़्यादा ग्रुप है ना सारे, मान लीजिए मेरे पास सी एस टू पे यहाँ एच पी है, डी बी है, सी एस थ्री भी है, तो मैं तीनों को क्या करूँगा, माइग्रेट करा के देखूंगा। पहले इसको माइग्रेट, हाइड्रोजन को माइग्रेट करा के देखूंगा, ड्यूटेरियम को माइग्रेट करा के देखूंगा, और क्या सी एस थ्री को माइग्रेट करा के देखूंगा। जो हमारे पास मोस्ट स्टेबल Carbocation देगा वही माइग्रेशन होगा हमारे पास। ठीक है भाई, तो देखो मैंने यहाँ एक ही माइग्रेशन कर रखा है, हाइड्रोजन का माइग्रेशन कर रखा है मैंने। देखो यहाँ हाइड्रोजन का माइग्रेशन क्यों किया, हाइड्रोजन का माइग्रेशन करने के बाद एक तो हमारे पास अल्फा हाइड्रोजन ज़्यादा आ रही है, अल्फा हाइड्रोजन यहाँ कितनी थी एक, यहाँ अल्फा हाइड्रोजन कितनी आ रही है छः। दूसरी बात, हमारे पास जब मैं इसका माइग्रेशन करता हूँ तो इस डी का क्या लगता है, प्लस आई, क्या लगता है, प्लस आई, प्लस आई से स्टेबलाइज करेगा, और ये किससे करेगा, C S three alpha hydrogen से स्टेबलाइज करेगा। मुझे पता है प्लस आई का मैं अगर ऑर्डर बात करूं तो डी का ज़्यादा होता है किससे, एच से, है ना। तो अगर मैं यहाँ से डी को क्या करता, माइग्रेट करता, तो हाइड्रोजन का प्लस आई तो लगता लेकिन डी से कम लगता, तो जो माइग्रेट करेगा वो कौन करेगा, हाइड्रोजन माइग्रेट करेगा। ठीक है भाई, तो आप लोगों को ध्यान में रखना है कि अगर मेरे पास हाइड्रोजन का आइसोटोप है ड्यूटेरियम, तो किस किसको माइग्रेट कराओगे, हमेशा हाइड्रोजन को माइग्रेट कराओगे एज कंपेयर टू ड्यूटेरियम। आप लोग ये भी पूछ सकते हो मैंने सी एस थ्री को माइग्रेट क्यों नहीं कराया। अगर मैं सी एस थ्री को माइग्रेट कराता हूँ तो यहाँ मेरे पास अल्फा हाइड्रोजन कितनी बच जाएंगी, दो, है ना, और यहाँ देखो यहाँ अल्फा हाइड्रोजन कितनी मिलेंगी, अगर मैं हाइड्रोजन को माइग्रेट कराता हूँ तो छः। तो जब मैं सी एस थ्री को माइग्रेट कराऊँ जब मुझे अल्फा हाइड्रोजन ज़्यादा मिल रही है, या मैं हाइड्रोजन को माइग्रेट कराऊँ जब अल्फा हाइड्रोजन ज़्यादा मिले, तो जब मैं हाइड्रोजन को माइग्रेट करा रहा हूँ तो अल्फा हाइड्रोजन मुझे कितनी मिली, छः। लेकिन मैं जब सी एस थ्री को माइग्रेट कराऊंगा तो सी एच डी पे positive charge C S two आएगा इसके रेस्पेक्ट में, तो यहाँ मुझे अल्फा हाइड्रोजन कितनी मिलेंगी, दो। तो जब सबसे ज़्यादा मोस्ट स्टेबल जो Carbocation बन रहा है वो किसके माइग्रेशन से बन रहा है, हाइड्रोजन के माइग्रेशन से बन रहा है। ठीक है भाई, अब देखो आगे पांचवा पॉइंट देखो इसका। देखो मैंने यहाँ ले रखा है एक सी टी थ्री थ्री है, सी डी थ्री है, सी एच थ्री है। तो जो माइग्रेशन होगा वो किसका होगा, सी टी थ्री का माइग्रेशन होगा, सबसे बल्कि ग्रुप है तो सी टी थ्री का माइग्रेशन होगा। ये दोनों क्या करेंगे, स्टेबलाइज करेंगे, और हमारे पास फॉर्मेशन किसकी हो जाएगी, Carbocation की फॉर्मेशन हो जाएगी। ठीक है भाई, अब देखो मेरे पास ये Carbocation है, इसके रिस्पेक्ट में अल्फा कार्बन, अल्फा कार्बन या वन टू और ये टू। तो मेरे पास जो माइग्रेशन है हाइड्रोजन का या किसी भी ग्रुप का, वो मेरे पास दो जगह से पॉसिबल है, एक यहाँ से और एक कहाँ से, यहाँ से। तो देखो जब मैं यहाँ से कराऊंगा तो जो मेरे पास जो मेरे पास जो Carbocation यहाँ जनरेट होगा, वन टू हाइड्राइड शिफ्ट कराऊंगा यहाँ से, तो जो मेरे पास Carbocation जनरेट होगा वो सिर्फ हाइपर कॉन्जुगेशन से स्टेबलाइज होगा। लेकिन मैं जब यहाँ से माइग्रेशन कराता हूँ यहाँ से, तो जो मेरे पास हाइपर जो मेरे पास Carbocation यहाँ जनरेट होगा, जो ये जनरेट हो रहा है Carbocation, एक तो हाइपर कॉन्जुगेशन से स्टेबलाइज है और एक किससे स्टेबलाइज है, रेजोनेंस। आप लोगों को पता ही है रेजोनेंस डोमिनेंट होता है किस पे, हाइपर कॉन्जुगेशन पर, हाइपर कॉन्जुगेशन डोमिनेंट होता है किस पे, इंडक्टिव पे। तो ये तो रेजोनेंस से स्टेबलाइज होता, लेकिन यहाँ से कराता मैं यहाँ से, तो ये किससे स्टेबलाइज होता, होता हाइपर कॉन्जुगेशन से। तो ठीक है, तो रेजोनेंस डोमिनेंट होगा हाइपर कॉन्जुगेशन पे, और हाइपर कॉन्जुगेशन डोमिनेंट होगा किस पे, इंडक्टिव पे, तो ये जो इसका मोस्ट स्टेबल Carbocation बनेगा वो लेफ्ट साइड राइट साइड से बनेगा। ठीक है भाई, अगला पॉइंट लिख रखा है मैंने, देखो if more than one alkyl group are present at alpha carbon atom with respect to carbocation then more bulky group is क्या माइग्रेट। हमेशा ध्यान रखना कि जब मेरे पास एक से ज़्यादा बल्कि एटम प्रेजेंट होंगे कार्बो Carbocation के रेस्पेक्ट में अल्फा कार्बन पे, तो हमेशा जो बल्कि ग्रुप होगा वो माइग्रेट करेगा, क्योंकि मुझे पता है बल्कि ग्रुप के पास, देखो भाई अगर मैं इसको माइग्रेट कराता हूँ, इसको माइग्रेट कराता तो यहाँ Carbocation जनरेट होता, तो यहाँ एक हाइड्रोजन, यहाँ दो हाइड्रोजन, लेकिन मैं इसको माइग्रेट कराता हूँ तो देखो दो और तीन पाँच हाइड्रोजन, लेकिन मुझे पता ना बल्कि ग्रुप के पास हाइड्रोजन कम है, तो बल्कि ग्रुप क्या करेगा, माइग्रेट करेगा। आ रहा है समझ में? क्योंकि मुझे पता है ना जब माई ग्रुप माइग्रेट करेंगे तो इस कार्बन में पॉजिटिव चार्ज आएगा, पॉजिटिव चार्ज के रेस्पेक्ट में देखो अगर मैं इसकी बात करूँ तो एक हाइड्रोजन है इसके पास, है ना, और इसके पास क्या है तीन हाइड्रोजन है, इसको माइग्रेट करता टोटल चार आती, अगर मैं इसको माइग्रेट करता हूँ तो टोटल कितनी आती तीन, लेकिन मैं इसको माइग्रेट करता हूँ टोटल कितनी आ रही है पाँच अल्फा हाइड्रोजन आ रही है। यहाँ मेरे पास अल्फा हाइड्रोजन कितनी है, अल्फा हाइड्रोजन है तीन और दो पाँच और दो सात। ठीक है भाई, तो ध्यान रखना मैंने ट्रिक भी लिख रखी है, अगर मेरे पास कोई थ्री डिग्री कार्बन है, टू डिग्री कार्बन है और वन डिग्री कार्बन है विद रिस्पेक्ट टू क्या Carbocation, तो थ्री डिग्री सबसे ज्यादा माइग्रेट करेगा, फिर टू डिग्री, फिर क्या वन डिग्री। ठीक है भाई, इंपॉर्टेंट है ये, बहुत ज्यादा काम आएगा जब मैं माइग्रेशन करूंगा या रीअरेंजमेंट करूंगा। ठीक है, अब देखो आगे, अब बात करते हैं किसकी, अब मैंने एक नेम रिएक्शन ले रखी है Dienone Phenol rearrangement. क्या ले रखा है, Dienone Phenol rearrangement. देखो भाई मेरे पास डाइनोल है, डाइनोन कैसे हुआ, दो तो मेरे पास क्या है डबल बॉन्ड है तो उसके लिए क्या लगाऊंगा इन, तो क्या लिखूंगा डाइन, और क्या मेरे पास कीटोन है तो उसके लिए क्या लगाऊंगा ऑन, तो क्या हो जाएगा डाइनोन और फिनोल, उससे डाइनोन से क्या बनाऊंगा फिनोल, किसकी प्रेजेंस में, एसिड की प्रेजेंस में। देखो भाई इसका नाम क्या है, मैंने जो डाइनोन लिया है four four dimethyl cyclohexadienone, ठीक है, उससे क्या बना रहा हूँ मैं फिनोल। मैंने यहाँ लिख रखा है phenol with rearrange carbon skeleton, कि जो फिनोल बना है वो रीअरेंज हुआ। देखो हाँ बिल्कुल हुआ है, देखो कार्बन, कार्बन मूव किया, कार्बन ने मूव किया है, देखो यहाँ मेरे पास एक कार्बन दोनों मिथाइल ग्रुप है, यहाँ देखो एडजेसेंट कार्बन पे आ गए, तो वो रीअरेंज तो हुआ है कार्बन। वो हुआ कैसे, देखो मैकेनिज्म से, मैकेनिज्म में देखो मुझे मैंने एसिड ले रखा है, एसिड क्या करेगा लोन पेयर से प्रोटोनेशन होगा। अब मुझे पता है मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पॉजिटिव चार्ज, तो पाई बॉन्ड क्या करेंगे शिफ्ट करेंगे, पॉजिटिव चार्ज आएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा। मुझे पता है Carbocation है, Carbocation के रेस्पेक्ट में अल्फा कार्बन में देखो अल्काइल ग्रुप है, माइग्रेट कर सकता है, हाँ बिल्कुल माइग्रेट कर सकता है। देखो अगर ये माइग्रेट यहाँ से अपने इलेक्ट्रॉन पेयर लेके माइग्रेट करे, अपने इलेक्ट्रॉन पेयर लेके माइग्रेट करे तो पॉजिटिव चार्ज कहाँ आएगा यहाँ। देखो एक रीजन है कि हमने यहाँ माइग्रेशन ही क्यों करा है। देखो जो ये पॉजिटिव चार्ज है ये सिर्फ स्टेबलाइज है ड्यू टू रेजोनेंस और क्या प्लस आई से।
ड्यू टू रेजोनेंस और क्या प्लस आई से। लेकिन जो ये पॉजिटिव चार्ज जनरेट हुआ ये स्टेबलाइज है किससे, रेजोनेंस से और क्या हाइपर कॉन्जुगेशन से। तो मैं लिख सकता हूँ कि जो ये, ये जो Carbocation ये स्टेबलाइज है रेजोनेंस और हाइपर कॉन्जुगेशन से, और ये किससे, सिर्फ रेजोनेंस से। तो ज़्यादा स्टेबिलिटी किससे बढ़ रही है, इससे स्टेबिलिटी बढ़ रही है। तो मैं इसका माइग्रेशन करा सकता हूँ। मेरे पास Carbocation के रेस्पेक्ट में हाइड्रोजन है नहीं, तो क्या माइग्रेट करेगा, मिथाइल ग्रुप माइग्रेट करेगा। तो वन टू मिथाइल हुआ, शिफ्ट हुआ, तो मेरे पास यहाँ पॉजिटिव चार्ज आया। अब देखो भाई, जो मेरे पास बेंजीन रिंग थी, अगर वो जिसने स्टार्टिंग में H plus दिया था वो अपना H plus तो निकालेगा, अगर वो H plus लेगा और ये जो मेरे पास रिंग है ये अपना H plus का लॉस कर दे, H plus का लॉस करेगा तो क्या कैसे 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 करेक्टर आएंगे इसके पास, एरोमेटिक करेक्टर आएंगे, और जिससे ज़्यादा इसकी और स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी, क्योंकि एरोमेटिक करेक्टर आने के कारण इसकी स्टेबिलिटी क्या हो जाती है, ज़्यादा बढ़ जाती है, जिससे मेरे पास क्या बन जाएगा, फिनोल बन जाएगा, और कित विद रीअरेंज कार्बन स्केलेटन। ठीक है भाई, तो लास्ट स्टेप क्या है, एरोमेटाइजेशन का है। आप लोगों को पता होगा वन टू मिथाइल शिफ्ट क्यों कराया, क्योंकि यहाँ सिर्फ रेजोनेंस पॉसिबल है और यहाँ क्या रेजोनेंस और हाइपर कॉन्जुगेशन, क्योंकि हाइपर कॉन्जुगेशन पॉजिटिव चार्ज के रेस्पेक्ट में अल्फा कार्बन में क्या है, तीन हाइड्रोजन मिथाइल की है ना, और रेजोनेंस तो है ही इसमें। ठीक है भाई, और यहाँ सिर्फ क्या था, रेजोनेंस था, तो इसलिए मैंने इसका क्या कराया, शिफ्ट कराया, क्योंकि यहाँ इससे मोर स्टेबल Carbocation हमारे पास यहाँ बन रहा है। ठीक है भाई, पहले क्या करेगा, प्रोटोनेट करेगा, फिर मोर स्टेबल कार्बन इस पे क्या है, पॉजिटिव चार्ज है तो अपने पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन को खींचेगा, तो पाई बॉन्ड क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन देगा, तो ये पॉजिटिव चार्ज कहाँ आएगा, यहाँ। इसमें क्या होगा, वन टू मिथाइल शिफ्ट होगा। मिथाइल शिफ्ट होने के बाद मुझे पता है कि इसमें एरोमेटाइजेशन आ सकता है, जिसने अपना H plus दिया था वो H plus निकाल ले, H plus निकालेगा तो हाइड्रोजन क्या करेगा, अपने इलेक्ट्रॉन पेयर रिंग को देकर निकल जाएगा। जब इलेक्ट्रॉन को रिंग पेयर इलेक्ट्रॉन देकर निकल गया तो हमारे पास क्या बन गया, फिनोल बन गया। ये हमारे पास है क्या, Dienone Phenol rearrangement. ठीक है भाई, आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम क्या पढ़ेंगे, आगे के नेम रिएक्शन, जो नई नेम रिएक्शन है उनके बारे में बात करेंगे। ठीक है भाई, आज मैंने क्या क्या बताया है, आज एक मैंने बताया रीअरेंजमेंट इन Carbocation, और कैसा Carbocation हो, कैसा रीअरेंजमेंट होता है, एनाइनोट्रोपिक या क्या न्यूक्लियोफिलिक रीअरेंजमेंट होता है। ठीक है भाई, और उसके बाद मैंने बताया Dienone Phenol rearrangement. तो आज की वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे नई नेम रिएक्शन का। Thank you.